Saral Srimadbhagvadgita. Gita chintan aur bodh। लेखक Ramchandra Jorwar, दार्शनिक सिद्ध साधक। अध्याय अठारह, मोक्ष संन्यास योग। कुल श्लोक अठहत्तर, भाग बहत्तर। श्लोक तेरह से अठारह कर्म के मामले में सांख्य सिद्धांत की व्याख्या है। श्लोक तेरह, चौदह और पंद्रह अध्याय अठारह। पंचैतानि महाबाहो कारणानि निबोध में। सांख्य कृतांते प्रोक्तानि सिद्धये सर्वकर्मणाम। अधिष्ठान तथा कर्ता करण च पृथक विधम। विविधाश्च पृथक चेष्टा दैव चैवात्र पंचमम। प्रारब्धे न न्यायम वा विपरीतम वा पंचैते तस्य हेतव। विषय यह बताते हुए कि सभी क्रियाओं के घटित होने के पांच कारण होते हैं। अनुवाद, हे महाबाहो, सभी कर्मों की सिद्धि के इन पांच कारणों का उल्लेख सांख्य शास्त्र में किया गया है, जो कर्मों के निरोध का उपाय बताता है। आप इसे मुझसे अच्छी तरह समझते हैं। अधिष्ठान, कर्ता, नाना प्रकार के कर्म और पांचवां कारण भी कर्म की पूर्णता का भाग्य है। मनुष्य मन, वचन और शरीर से जो भी कर्म शास्त्र के अनुसार या उसके विरुद्ध करता है, उसके ये पांचों कारण हैं। चिंतन, हम जो दैनिक कर्म करते हैं उनकी सिद्धि के लिए भगवान ने यहाँ पांच कारण बताए हैं। सांख्य शास्त्र में उन पांच कारणों का उल्लेख है जो उन कर्मों को समाप्त करने का उपाय बताते हैं। सांख्य अर्थात ज्ञान, इन पांचों कारणों को सूक्ष्म ज्ञान के आधार पर ही जाना जा सकता है, इसलिए इस संक्षेत्र में इनका उल्लेख मिलता है। वे कारण है कर्म के पूर्व या उसके पूर्ण होने के लिए किया गया अधिष्ठान। जिस व्यक्ति के तत्वावधान में कर्म किए जाते हैं उसे अधिष्ठान कहा जाता है। यदि कर्म करने के लिए कोई अधिष्ठान नहीं है तो आगे कोई कर्म नहीं होगा। यह अधिष्ठान प्रयोजन से, कारण से या प्रयोजन से अभिव्यक्त होता है। अगर हम किसी दूसरे शहर, गांव में जाना चाहते हैं तो उसके पीछे कोई न कोई मकसद होना चाहिए। हम बिना मकसद के कहीं नहीं जाएंगे। वह उद्देश्य ही उस क्रिया का आधार है। दूसरा कारण है कर्ता। बिना कर्ता के कर्म नहीं हो सकता। जहां कर्ता नहीं है वहां क्रिया नहीं है। आज हम खुद कुछ कर सकते हैं, परंतु यह कहना गलत है कि हमसे दो चार पीढ़ी आगे पोते परपोते आदि निश्चित कार्य करेंगे, जिनका अभी जन्म भी नहीं हुआ है। यह सोचना एक भ्रम है कि वे यह जाने बिना कि वे पैदा होंगे या नहीं कुछ कर्म करेंगे। यदि कर्ता नहीं है तो आज उसके कर्म के बारे में सोचने से काम नहीं चलेगा। बहुत से लोग आज अगली सात पीढ़ियों की चिंता करते हैं, जो इसे देख नहीं सकते और वे भी इसे नहीं देख सकते, लेकिन उसकी जिंदगी एक काल्पनिक साजिश में फंस जाती है। यह भी निश्चित नहीं है कि वे आएंगे। उनके लिए वे उन काल्पनिक उत्तराधिकारियों के लिए जीवन भर मरते हैं और कई पाप करते हैं। इसलिए जो मौजूद है वह करता है। कर्म उस कर्ता से ही हो सकता है। बिना कर्ता के कोई क्रिया नहीं होती। फिर जो आएंगे वो बिना कर्म के नहीं होंगे। हमें इस बात की चिंता नहीं होगी कि प्रकृति उन्हें कर्म करने के लिए बाध्य करेगी।
वर्तमान में जीना महत्वपूर्ण है, भविष्य के बारे में सोचना और वर्तमान को हाथ से जाने देना अज्ञानता का लक्षण है। अगला कारण यह है कि भगवान ने विभिन्न प्रकार के कारणों का उल्लेख किया है। करण उन इंद्रियों और साधनों का नाम है जिनके द्वारा कर्म किए जाते हैं। ईश्वर ने मनुष्य को छह इंद्रियाँ दी हैं, पाँच शरीर की और एक मन की। हम अपने सभी कार्य इन्हीं इंद्रियों के माध्यम से करते हैं। इसके अलावा हम कर्मों को पूरा करने के लिए जो साधन बनाते हैं, वे भी इन कर्मों के कारण होते हैं। घर, गाड़ी, घरेलू सामान के सहारे हम अपना काम करते हैं। तो वे उनके साधन हैं, उनके कारण हैं। यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि मन और इंद्रियों के बिना कर्मों की गति नहीं होती। प्रत्येक इंद्रिय अवसर के अनुसार अपना नियत कार्य करती है। कई प्रकार के कर्म चौथा कारण है जो भगवान ने बताया है। जैसे कर्ता के बिना कर्म नहीं होता, वैसे ही कर्म के बिना कर्म नहीं होता। कर्म तभी पूरा होता है जब हम कर्म करते हैं। पिछले उदाहरण को लेते हुए, यदि हम किसी दूसरे गाँव या शहर में जाना चाहते हैं तो हम उस विशिष्ट गाँव या शहर तक केवल वाहनों या अपने पैरों का उपयोग करके इसके पीछे उद्देश्य रखते हुए पहुँच सकते हैं। यदि हम चलने की क्रिया न करें, वाहन में बैठकर न चलें, तो हम कल्पना मात्र से वहाँ नहीं पहुँचेंगे। हमें उस क्रिया को वास्तविक शरीर शरीर के साथ पूरा करना है। इसमें इतनी कार्रवाई महत्वपूर्ण है। अगला पांचवा कारण और अंतिम कारण भगवान ने दैवम के रूप में दिया है। प्रारब्ध यानी नियति। प्रत्येक नया कर्म पुराने कर्म की नींव पर आधारित होता है। एक पुराना कर्म एक नए कर्म के लिए जिम्मेदार होता है। हम इसे जल्दी नोटिस नहीं करते। पूर्व कर्मों के संस्कारों के कारणों को दिव्य कहा जाता है। यदि आप बुरे कर्म करते हैं तो उन्हें चुकाने के लिए आपको फिर से अच्छे कर्म करने पड़ते हैं। उसके बिना वहाँ वह विषय, वह कारण पूरा नहीं होता। एक बार जब कर्म बनना शुरू हो जाता है तो यह तब तक जारी रहता है जब तक कि उस आत्मा की नियति अपनी मूल स्थिति में वापस नहीं आ जाती। कर्मयोगी उससे बच नहीं सकते। इसलिए भगवान ने इन पाँच कर्मों के बारे में आगे कहा है, मनुष्य मन, वाणी और शरीर से जो भी कर्म शास्त्र के अनुसार या उसके विपरीत करता है, उसके पाँच कारण होते हैं। बोध, हम दैनिक जीवन में जो भी कर्म करते हैं वह कभी अकारण नहीं होते। हम जो सोचते हैं वह हो रहा है वह बहुत आसानी से अपने आप होता है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारे जन्म के पीछे भी हमारा भाग्य ही जिम्मेदार है। हम अपने जन्म की शुरुआत हैं। जैसा कि हम जीते हैं, तैयारी पहले से ही हमारे द्वारा की जाती रही है, इसलिए हम आज के दिन को उस इच्छा, उस नियति, उस ईश्वर के अनुसार देखते हैं। हम आज अपने कर्मों से जो बोएँगे, वह नियति भविष्य में हमारे लिए बनेगी। वे जन्म हमारे पास आएँगे। जन्मों का यह चक्र विभिन्न योनियों के माध्यम से तब तक जारी रहता है जब तक कि इन कर्मों का भुगतान नहीं हो जाता। जब वे पूरी तरह से फीके पड़ जाते हैं तो हमें अपनी आत्मा का बोध होता है और परम सत्ता, मूल प्रकृति का स्मरण होता है। फिर उस ध्यान में, उस तरह, उस गति को हम शुरू करते हैं। ज्ञान और ज्ञान के द्वारा पिछले पापों का निवारण करने से हम मुक्त हो जाते हैं। यह परमात्मा से जुड़ा है। श्लोक सोलह अध्याय अठारह। तत्रैव सति कर्तारमात्मान केवलम तु यः।
पश्यत्यकृत बुद्धित्वान स पश्यति दुर्मति। विषय, आत्मा को कर्ता मानने वालों की निंदा। अनुवाद, परंतु इतना होते हुए भी जो मनुष्य अशुद्ध बुद्धि के कारण कर्मों की पूर्ति में आत्मा को ही अकेला और शुद्ध कर्ता के रूप में देखता है, वह मलिन बुद्धि से अनभिज्ञ है और सत्य को नहीं जानता। चिंतन, हम यहाँ कर्म का पहाड़ खड़ा करने नहीं आए हैं। हमारे यहाँ आने का मकसद कुछ और ही है। यहाँ पृथ्वी को हमारा उपहार है। यहाँ से हमारा मूल उद्देश्य परमात्मा की कला को देखना है। हम यहाँ यह देखने के लिए हैं कि भगवान कैसे अपने आप को इतने सारे गुणों में प्रकट कर सकते हैं। जिस प्रकार ईश्वर का कोई रूप नहीं, कोई शरीर नहीं, हमारी आत्मा का भी कोई रूप नहीं है। वह एक ऊर्जा है, एक चेतना है, ईश्वर का अंश है। उसी चेतना ने यह शरीर धारण किया है। हमें उस आत्मा की चेतना के साथ जीना चाहिए। वह चेतना हमें इन सभी भौतिक मामलों को देखने से नहीं रोकती। आत्मा स्वयं को भूल जाती है और हम इस शरीर के साथ इस भौतिकता में फंस जाते हैं। वह यहाँ से पत्थर और पत्ते जमा करता है। वह धातुओं को इकट्ठा करता है और उन्हें धन समझकर उनके साथ खेलता रहता है, उनकी घटना को प्रस्तुत करता है। हमें समझ नहीं आ रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, हम किस भ्रम में जी रहे हैं। हम यह भी भूल जाते हैं कि आत्मा शाश्वत है और यह शरीर नश्वर है। हम भूल जाते हैं कि शरीर एक साधन है और यह परमात्मा को देखने और अनुभव करने का एक माध्यम है। तो फिर हम अपनी आत्म चेतना को भूल जाते हैं और भगवान को भी भूल जाते हैं। हम उस कर्म को समझने लगते हैं जो शरीर हमारे कर्म के रूप में करता है, लेकिन आत्मा इन कर्मों को छूती नहीं है। हमें इसकी जानकारी नहीं है। भगवान ने यहाँ मूल कारण बताया है। भगवान कहते हैं, लेकिन फिर भी जो मनुष्य अशुद्ध बुद्धि के द्वारा कर्मों की पूर्ति में आत्मा को एकमात्र और शुद्ध कर्म के रूप में देखता है, वह अशुद्ध बुद्धि से अज्ञानी नहीं जानता कि सत्य क्या है। बोध, आत्मा और शरीर के बीच सटीक अंतर को न समझ पाने के कारण हम भ्रमित हो जाते हैं। आत्मा पवित्र है, शरीर अपवित्र है, इसलिए उसकी अशुद्धता उसके अपने मन, इंद्रियों पर आच्छादित है। आत्मा यहाँ हृदय में निवास करती है और शरीर को चेतना देती रहती है, लेकिन शरीर का मोह इस आत्मा और शरीर के बीच एक अंतराल पैदा कर देता है। यह शरीर के सुखों के प्रति लगाव से बढ़ता है। आत्मा की ऊर्जा से शरीर अपनी इच्छाओं की पूर्ति करता है, लेकिन हम सोचते हैं कि यह सब काम हमारी आत्मा कर रही है। यह हमारा अज्ञान है, यह हममें पैदा किया गया भ्रम है। शरीर के साथ साथ हम अपनी आत्मा को भी बांधने का प्रयास करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, यह संभव नहीं है। वह ऊर्जा अलग है, अलग रहेगी। उसे इस भौतिकता में कोई दिलचस्पी नहीं है। उसका लक्ष्य स्वयं और परमात्मा को जानना, देखना और अनुभव करना है। वह स्वतंत्र है, मुक्त है। श्लोक सत्रह अध्याय अठारह। यस्य नानकृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमान् लोकान् हन्ति न निबध्यते। विषय, आत्मा को निराकार मानने वालों की स्तुति। अनुवाद, जिसके हृदय में मैं करता हूँ ऐसा भाव नहीं है तथा जिसका मन सांसारिक वस्तुओं और कर्मों में नहीं लगा है, वह इन सब लोगों को मार भी दे तो भी वास्तव में वह न तो मारता है और न पाप पाता है।
चिंतन। इस दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, अच्छे और बुरे। जिन्हें पहले देवता और दैत्य कहा जाता था, उन्हें मनुष्य और दानव भी कहा जाता था। किसी व्यक्ति की आंतरिक आत्मा का उसके भाई, उसकी आत्मा से कोई लेना देना नहीं है। भौतिक स्तर पर इंद्रियों के माध्यम से भावनाओं का निर्माण होता है। इन दोनों प्रकार के अतिरिक्त एक तीसरा मध्यम मिश्रित प्रकार का व्यक्ति भी दोनों के मेल से समाज में देखा जाता है, जो आंशिक रूप से अच्छे और आंशिक रूप से खराब हैं। आज की भाषा में हम उन्हें मिडिल क्लास लोग कहते हैं। ये लोग जहां जरूरत होती है वहां जाते हैं, उस पक्ष में भाग लेना, इसलिए इनकी संख्या सबसे ज्यादा है। दोहरी जिंदगी सबसे आसान है। एक तरफा एक राय के साथ जीना मुश्किल है। इसमें अच्छा होना और अच्छे से जीना सबसे मुश्किल है, क्योंकि अच्छे आदमी के गुण आम लोगों को कभी पसंद नहीं आते। वे अपने मन में उस अच्छाई के प्रति ईर्ष्या, द्वेष पैदा करते हैं। बगीचे में सबसे अच्छे फूल तुरंत तोड़ लिए जाते हैं। साधारण से उगने वाले पेड़ों को तुरंत काट दिया जाता है। मनुष्य उन फूलों को नहीं छूता जो ठीक से नहीं खिले हैं। ऊंचे पेड़ों को नहीं काटा जा रहा है। अच्छाई यहाँ हमेशा एक अभिशाप है। अमीर, सुंदर लोग, सरल लोगों की हमेशा नफरत और ईर्ष्या होती है। इससे लोगों के बीच नफरत और दुश्मनी की भावना पैदा होती है। ऊंचे पद पर पहुंचने वालों को, यश के शिखर पर पहुंचने वालों को सुरक्षा की आवश्यकता क्यों होती है? ऐसे में बहुत से लोग उनके पद और प्रसिद्धि को लेकर नाराज हो जाते हैं। दुर्योधन की शत्रुता पांडवों से व्यक्तिगत रूप से नहीं बल्कि उनके शौर्य, गुणों और कर्मों के कारण है। दुर्योधन और उसके पिता धृतराष्ट्र के हृदय में वह घृणा जल रही है। उन्हें उसी तेवर वाले शकुनी का भी साथ मिला है। इस संसार की पीठ पर कुशल लोग, गुणवान लोग कम संख्या में पैदा होते हैं। हर जगह उनके नफरत करने वाले तुरंत जुट जाते हैं। यही कारण है कि महाभारत युद्ध के दौरान दुर्योधन की सेना अधिक और पांडवों की सेना सीमित थी। आज की राजनीति में भी इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से पाप एक साथ आते हैं, संगठित होते हैं, सत्ता पर कब्जा करते हैं और अपने भले के लिए देश के खजाने को खाली करते हैं। इसलिए उन तिजोरियों को भरने वाले कम और खाली करने वाले ज्यादा हैं। फिर उनके बीच गुटबाजी पैदा होगी। भगवान कृष्ण यहाँ अर्जुन को यह बात समझा रहे हैं। जिस व्यक्ति के हृदय में मैं करता हूँ की भावना नहीं होती, साथ ही जिसका मन सांसारिक वस्तुओं और कर्मों में नहीं लगा है, भले ही वह इन सभी लोगों को मार डाले, वह वास्तव में हत्या नहीं करता है और उसे कोई पाप नहीं लगता है। बोध। यह सारा संसार शुभ, अशुभ और मिश्रित तीन प्रवृत्तियों से बना है। इसलिए इस संसार में हमेशा गुट बनते रहते हैं और युद्ध के अवसर पैदा होते रहते हैं। आसुरी प्रवृत्ति के लोग अपने स्वयं के जुनून, दुर्गुणों पर काबू नहीं पा सकते हैं। भौतिक सुखों के लिए पूरी तरह से पराधीन होने के कारण वे जानबूझकर दूसरे रास्ते के लोगों का विरोध करते हैं।
वे उन्हें लूटने, उन्हें नीचे गिराने की कोशिश करते हैं। ऐसे दोषों को कुचलना और मारना भी अहिंसा का एक रूप है। यदि ऐसा न होता तो यहाँ रामायण महाभारत होने का कोई कारण न होता। रामायण और महाभारत का इतिहास कहता है कि अगर समाज में इन विकारों का साम्राज्य बढ़ रहा है तो उन्हें वहीं कुचल दो, इससे कोई पाप नहीं लगता, कोई नुकसान नहीं होता। दूसरी ओर आम लोगों की सुरक्षा था। यहाँ ऐसी दुष्ट प्रवृत्ति के उग्रवादियों को जिंदा रखना आत्महत्या है। अगर ऐसा नहीं होता तो सीमा पर जवानों की जरूरत ही नहीं पड़ती। उनके द्वारा मारे गए उग्रवादियों को समाज द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता और इन बहादुर लड़ाकू योद्धाओं का महिमामंडन नहीं किया जाता। अर्थात दुष्ट प्रवृत्तियों को समाप्त करना कदापि पाप नहीं है। उन्हें वैराग्य भाव और निस्वार्थ भाव से मारना पुण्य का काम है। श्लोक अठारह अध्याय अठारह। ज्ञान ज्ञेयम परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना। करणा कर्म करते थी त्रिविध कर्म संग्रह। विषय कर्म प्रेरक और कर्म संग्रह का अर्थ। अनुवाद, ज्ञाता, ज्ञान और ज्ञेय ये तीन प्रकार की कर्म प्रेरणाएं हैं और कर्ता, करण और क्रिया ये तीन प्रकार के कर्म संग्रह हैं। चिंतन, बहुत से लोग मिल गए, संगठित हो गए, उन्हें यह भी आभास हो गया कि हम कितना भी सीधा और सरल व्यवहार करने की कोशिश करें, भले ही हमारे मन में किसी के प्रति द्वेष, ईर्ष्या या शत्रुता न हो, हम अपने सरल व्यवहार पर संदेह करने लगते हैं। हमें नहीं पता कि हम कहाँ और क्या खो रहे हैं। कितने लोग आपके खिलाफ हो गए। यह प्रश्न संदेह को और बल देता है। तब हमारा खुद का मूड खराब होने लगता है, डिप्रेशन आने लगता है। अर्जुन के साथ भी यही स्थिति हुई। यही उनकी उदासी का कारण था। लेकिन भगवान उनके सरल स्वभाव को जानते थे। वह उनके शुद्ध सात्विक आचरण का कायल था। इसलिए वह कौरवों का पक्ष लिए बिना अर्जुन और पांडवों के साथ मजबूती से खड़े रहे। न्याय और अन्याय के पक्ष को परखने के बाद उन्होंने वह निर्णय लिया। अन्यथा वे दुर्योधन के अनुरोध का पालन भी कर सकते थे। उसकी विशाल सेना को देखकर भी वे उसका पक्ष ले सकते थे। लेकिन वही ईश्वर था, ईश्वरीय शक्ति का पूर्ण अवतार। वह अन्याय के पक्ष में कभी खड़े नहीं हो सकते थे। उनसे बेहतर कौन जानता होगा कि क्या बचाना है और क्या नष्ट करना है। यहाँ वे केवल उन्हीं को रखना चाहते थे जो सत्य के पक्ष में हो। बाकी को यहाँ नहीं रखना चाहते थे। भगवान के अलावा और कौन जान सकता है कि वे इस धरती के लिए केवल एक बोझ हैं, ये इसकी दुर्दशा को बढ़ाते हैं, इसे प्रदूषित करते हैं। ईश्वर ने इस धरती को अतिवादी, दुष्ट प्रवृत्ति के लोगों के लिए नहीं बनाया। यहाँ पर ईश्वर ने इस मूल धरा को इसलिए बनाया है कि संत, सज्जन, साधारण प्राणी अपने जीवन की तपस्या आनंद और संतुष्टि से पूर्ण कर सकें। उसके ऊपर स्वर्ग बनाया गया है, लेकिन मूर्ख लोग उसकी विविधता, उसकी सुंदरता को नहीं देखते। वे अपने मनमाने प्रशासन से यहाँ के पंचमहाभूतों को दूषित करते हैं।
निर्दोष जीवन पर कब्जा कर लिया जाता है और अपमानित किया जाता है, प्रताड़ित किया जाता है और दुर्व्यवहार किया जाता है। इसलिए भगवान हमें यहाँ बताते हैं कि व्यक्ति को कम से कम अपनी बुद्धि का उपयोग पृथ्वी के गुणों को बढ़ाने के लिए करना चाहिए। मनुष्य में तीन प्रकार की प्रेरणाएं होती हैं। जनन का अर्थ है ज्ञाता, ज्ञान का अर्थ है जिसके द्वारा, बुद्धि जिसके माध्यम से ज्ञान जाना जाता है, और ज्ञेय का अर्थ है वस्तु या जीव को जाना जाता है। तरतम्य से सभी को उनका उपयोग करना चाहिए और उसमें से जो करता है, करण जो वह साधन है जिससे कर्म किया जाता है, और जो क्रिया वास्तव में की जाती है, वह तीन प्रकार की होती है। मनुष्य का कर्म संग्रह इनका किफायत से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। बोध, हम जीवन को गहराई से समझने की परवाह नहीं करते। स्वार्थ में आसक्त होकर शरीर की वासनाओं में पड़कर हम स्वयं को और अपने साथ दूसरों को, इस सृष्टि को भी नष्ट और मार डालते हैं। अच्छी आदतों को अपनाना अब लोगों के लिए अपमानजनक समझा जाने लगा है। जो लोग इस बांध पर रहते हैं वे ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे वे दूसरों पर उपकार करने के लिए ही जीते हैं। वे भूल जाते हैं कि ईश्वर ने हमें सबसे अच्छी बुद्धि दी है। अतः यहाँ वे बुद्धि का प्रयोग कम करके शरीर के द्वारा ही जीवित रहते हैं। वे उस भूमि के महत्व को नहीं समझते जिससे वे पैदा हुए थे। वे उसकी पवित्रता को नहीं समझते हैं। वे यहाँ अपने भाइयों का सम्मान करना नहीं जानते। ये सही मायने में इस पृथ्वी के बोझिल लोग कहलाते हैं। अब तक अठारहवें अध्याय के श्लोक नाम तेरह से अठारह तक सांख्य सिद्धांत के कथन कर्म के संदर्भ में विषय को समझाया। श्री कृष्णार्पणमस्तु।